भारत माता की जै जगनात आपका यस ने आपका ये प्यार इस आशिरवात के लिए मैं सभी देश वाज़्यों का रणी हूँ आज बड़ा मंगल है और इस पावन दिन एंडिये की लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है हम सभी जनता जनारदन के बहुत आभारी हैं देश वासियों ने भाज़बा पर एंडिये पर पूर्ण विश्वास जताया है आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र की जीत है ये भारत के समिधान पर अटूट निश्ठा की जीत है ये विख्षिद भारत के प्रण की जीत है ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है एक सो चालीस करोड भारतियों की जीत है भाई और बेनों मैं आज देश के चुनाव आयोग का भी अभिनंदन करूँगा चुनाव आयोग ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी कुसलता के साथ संपन्ड कराया करीब सो करोड मतदाता ग्यारा लाग पोलिंग स्टेशन देड़ करोड मतदान कर्मी पच्पन लाग बोटिंग मशिन है हर करमचारी ने इतनी प्रतंड गर्मी में अपने दाहित्व को बखुबी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मियों ने अपने कर्तव्य भाव का शानदार परिचय दिया भारत के चुनाव प्रोसेस चुनाव के इस पूरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिलिक पर हर भारतिय को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिशन्सी के साथ चुनाव का दुनिया में कहीं कोई उदारन नहीं है और मैं बेश्वाच्यों को कहूंगा मैं इन्फ्लियंसर्स को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा कि भारत की लोगतंत्र में ये चुनावी प्रक्रिया की ताकत है एफिशन्सी है ये अपने आप में बहुत बड़ा गवरव का विशह है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग है जो दुनिया में अपनी बात पहुचा सकते है उन सबसे मैं आगर करूँगा कि भारत के लोगतंत्र के इस सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने प्रस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोगतंत्रिक देशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर के मतदाताओं ने इस चुनाव में रिकॉर्ड वोटिंग कर अभूत पुर्व उत्सा दिखाया है और दुनिया भर में भारत को ब्रदाम करने वाली जो ताकत हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनारदन को विजय के इस पावन परवपर आदर पुर्वक नमन करता हूँ मैं देश बर के सभी दलो सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूँ सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग तंत्र की विराठ सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकरता साथी को भी मैं रदय से धन्यवाद करता हूँ साथियों इस चुनाव के इस जनादेश के कई पहलू है 1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कारकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है राज्यों में जहां भी विदान सभा के चुनाव हुए वहाँ पर एंडिये को भव्यम विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंदर प्रदेश हो उडिसा हो या फिर सिक्किम और इन राज्यों में कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है मेरे पास दीट्रेल तो नहीं है लेकिन साइद उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाजपा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोग सबाचुनाओं में भी उडिसा ने बहतरीन प्रदर्शन किया है ये पहली बार होगा जब महा प्रभु जगनात की धर्ती पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीट जीती है हमारे केरल के कारकरताओं ने बहुत बलिदान दिये है कई पिडियों से वो संगर्थ भी करते रहें जन सामान्य की सेवा भी करते रहें और पिडियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूँ पिडियों से जिस खशन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेलंगना में हमारी संख्या दो गुना हो गई है मद्दप्रदेश गुजरात चतिशगार दिल्ली उत्राखन हिमाचल ऐसे कई राज्यों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है मैं इन सभी राज्यों और अरुनाचल प्रदेश ओडिसा आंद्र प्रदेश और सिक्किम बिदान सभा के मद्दाताओं का भी विशेश आभार व्यक्त करता हूं मैं इन राज्यों की जन्ता को भी स्वाद दिलाता हूं कि केंद्र सरकार आपके विकास के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी आंद्र प्रदेश में चंद्र बाबु नायडू जी के नेत्रुत्व में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है बिहार में नितिश बाबु के नेत्रुत्व में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है साथियों दस वर्ष पहले देश ने बदलाव के लिए जना देश दिया था तब देश ने हमें कि वो समय था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था 2013-14 का कालखन देखिये देश निराशा की गर्त में डूप चुका था प्रेजाईल फायूद सब्दों से में नवाजा जाता था हर दिन अकबारों की हेडलाइन गोटालों से भरी रहती थी देश की उवाद पुरी अपने भविश्य के सबत में आसंकित हो गई थी ऐसे समय देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था हम सभी ने पूरी इमांदरी से प्रयास किया काम किया दोहजार उन्नीस में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए देश ने दोबारा प्रतंड जनादेश दिया इसके बाद NDA का दूसरा कारकार विकास और विरासत की गारंटी बन गया दोहजार चोबिस में इसी गारंटी के साथ हम जन जन का अथिरवाद लेने देश के कौने कौने में गए आज तीसरी बार जो आशिरवाद NDA को मिला है मैं इसके सामने जनता जनारदन के सामने विनए भाव से नत मस्तक हुए साथियों आज का यह पल नीजी तोर पर मेरे लिए भी भावुक करने वाला पल है मेरी मा के जाने के बाद यह मेरा पहला चुनार था लेकिन सच मानिये देश की कोटी कोटी माताओ बहनों बेटियों ने मा की कमी मुझे खलने नहीं दी मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया माताओं बहनों बेटियों ने अभूत पुर्वस ने और आशिरवाद दिया और यह आकड़ों में नहीं जिख सकता है देश के इतिहास में महिलाओं द्वारा बोटिंग के सारे रकोर्ट उड़ गए इस प्यार इस अपने पन को मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता यह मेरे भावों में है यह मेरे मन मस्तिच के कौने कौने में रचा बसा है देश की कोटी कोटी माताओं बहनों ने मुझे नई प्रेरणा दी है साथियों पिछले दस साल में देश ने बहुत बड़े फैसले लिये हैं राष्ट प्रसम की भावना हमें असामान लक्ष हादिल करने का हौसला देती है यह हमें कुछ कर गुजरने की इच्छा सकती उत्पन न करती है